नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, आइए आज हम सभी वजन बढ़ाने के कुछ एक घरेलू उपायों के बारे में जानते हैं, क्योंकि हमारे बहुत से मित्र हमसे अक्सर वजन बढ़ाने और सेहत को बेहतर बनाने के लिए किसी प्रयोग के बारे में पूछते ही रहते हैं। हमने पहले भी कई बार अच्छे प्रयोग आपके लिए बताए हुए हैं, पर आइए आज हम अपने चैनल के माध्यम से बहुत ही विशेष लाभ करने वाला प्रयोग आज हम आपके लिए बता रहे हैं। पर इसमें कुछ खास चीज़ों का प्रयोग करना होता है, इससे आपको सफलता ज़्यादा मिलती है। जी हाँ, आपको लाभ ज़्यादा होता है। इसके लिए जो आवश्यक सामग्री आपको चाहिए होगी वो नोट कर लीजिए। सोयाबीन के दाने 200 ग्राम, काला देशी चना 200 ग्राम, उड़द की धुली हुई दाल 200 ग्राम, सौंफ 200 ग्राम, अजवाइन 200 ग्राम, अश्वगंधा चूर्ण 200 ग्राम, शतावरी चूर्ण 200 ग्राम, बादाम की गिरी 200 ग्राम, खाने वाली गोंद 400 ग्राम, देशी खांड 2 किलोग्राम, गाय के दूध का घी ज़रूरत के अनुसार आप ले लें। अब आपको बनाने की विधि जाननी है। सबसे पहले नंबर पर एक से नंबर पाँच तक जो मैंने चीज़ें बताई, इनको एक साथ मिला करके मिक्सी इत्यादि में बारीक पाउडर कर लें और फिर नंबर छः और नंबर सात की चीज़ों को भी मिला करके एक साथ अच्छे से आपको रख लेना है। बादाम की गिरियों को छोटे-छोटे आकार में काट करके रख लेना है और देशी खांड को भी अलग से कूट करके रख लेना है। अब खाने वाली गोंद को थोड़ा दरदरा कूट कर कढ़ाई में रख करके घी के साथ भून लेना है और अलग प्लेट में रख लेना है। सबसे पहले नंबर पर बनाया गया मिश्रण भी अब कढ़ाई में डाल करके घी की ज़रूरी मात्रा मिला करके सुनहरा होने तक भून लेना है। अब इसको भी उतार करके ठंडा होने के लिए रख देना है। जब ठंडा हो जाए तो सभी सामग्रियों को एक बड़े बर्तन में डाल करके खूब अच्छे से मिला करके बादाम की गिरियाँ भी मिला लें और समान आकार के 80 लड्डू बना लें। अब सेवन की विधि जान लीजिए, क्योंकि आपके औषधि बन के ऐसे तैयार हो जाएगी। चार से आठ साल तक के बच्चों को आधा आधा लड्डू सुबह और शाम को दूध के साथ रोज़ दें। आठ से सोलह साल तक के बच्चों को एक एक लड्डू रोज़ सुबह और शाम को दूध के साथ देना चाहिए। सोलह साल से अधिक आयु के लोग एक दिन में अधिकतम चार लड्डू का सेवन कर सकते हैं। यह लड्डू स्त्री और पुरुष दोनों के लिए ही बेहद लाभकारी होता है। जी हाँ, ये सभी सामग्री आपको अपने आसपास किसी भी जड़ी बूटी वाले पंसारी की दुकान पर मिल जाएगी। देशी खांड किराने की दुकान पर अथवा हलवाई के पास आसानी से मिल जाती है। बस इसका लाभ लेने के लिए देखिए, मैंने चार लड्डू बताए एक औसत आकार के, यानी कि जैसे बाज़ार में छोटे लड्डू जो बिकते हैं उस आकार के। ऐसा नहीं है कि आपने किसी भी आकार का बहुत बड़े आकार का लड्डू बना लिया और चार खाएंगे तो आपके लिए फ़ायदे की जगह नुकसान करने लगेगा ये। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।